प्रेंड्स कैसे हैं आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे अपना बेहत ही ख्याल रख रहे होंगे आज के वीडियो बड़ा ही इंपॉर्टेंट है क्लास नायद की बहुत इंटरेस्टिंग पोएम है नो मैन आर फॉरेंड इसके पोईट हैं जेम्स क्रक्ड तो आईए इसको एक्स्प्लेंड करने कोशिश करेंगे अच्छा लगए तो प्लीज शेर जुरू करें उससे पहले सब्सक्राइब करें अपना मोस् फेबरेट एजुकेशनल एंड यूर लविंग चैनल संधील गोस्वा में पहले इस पोईब के बारे मैं आपको एक मिनिट में कुछ बताना चाहूँगा जो इसका content है, जो इसका central thought है, central idea है पोईट हमें यह बताना चाहता है कि दुनिया में सब हमारे हैं और हम सब के हैं मसलन वो यह कहना चाहता है कि हम सब में कोई भी जुदा नहीं है हम सब में कोई अलग नहीं है हम सब एक जैसे ही है चुक्के हम सब एक जैसे ही है हम सब में एक जैसा दिल गुर्दे फेपडे दिलो दिमाग है सिर्फ ख्यालों काई तो फर्क है आए इस फर्व को मिटाते हैं और कोशिश करते हैं कि हम सब लोग एक दूसरे के बारे अच्छा सोचें और उससे भी ज़्यादा ज़रूर्दी है कि सब को अपने जैसा सागे आए यह पोएम शुरू करते हैं आगे हम पोएम से समझने की कोशिश करें remember no man are strange याद रखो कोई भी इंसान अजनभी नहीं वो हमारे जैसा ही है and no country is foreign और कोई भी देश भी देशी नहीं क्योंकि हर देश में रहने वाले लोग आखिर हमारे जैसे ही तो हैं beneath all uniforms a single body breathes like ours और किसी भी देश की जो आर्मी है उसकी ड्रेस के अंदर जो दिल धड़क रहा है जो इंसान है वो हमारे जैसा ही है the land our brothers walk upon और जिस धर्ती पर जो लोग चल रहे हैं is earth like this इसी धर्ती पर इसी तरह की धर्ती पर हर जग एक जैसी है in which we all shall lie एक दिन हम सब को इस जमी में ये खाक हो जाना है या जमी दोध हो जाना है या इसमें दफन हो जाना है या इसमें भश्म हो जाना है तो फिर ये अलर्ड होने का क्या किस्सा है क्या फसाना है they too have here of sun and here and water दूसरे मुल के लोग भी इसी धर्ती को इसी वायू और इसी पानी से वाकिफ है परचित है are fed by peaceful harvest और इसी जमीन पर होने वाली फसल से वो सब जीवित है वो सब पलते है by wars long wintery star लेकिन जब युद्ध आता है युद्ध की जो सर्द राते है वो हम सब को भूखा मार देती star means हम भूख से बिल्मिला रहे होते हैं their hands are ours इनके हाथ हमारे हैं and in their lines we read और इन हाथ की रेखाओं में हम पढ़ सकते हैं a labor not different from our own बड़ी important line है कि दुनिया के किसी भी मुल्क में जाये जनाब गरीब गरीब होता है और उसकी खिसमत उसकी हाथ की लखीरें इस जैसी ही होती है remember they have eyes like ours that wake or sleep हमें ये भी नहीं भूलना है साथियो कि उनकी जो आखे हैं वो हमारे जैसे ही हैं वे हमारे जैसे ही जाते हैं और हमारे जैसे ही सोते हैं and strength that can be won by love और उनके अंदर भी वही ताकत है इसे महब पस सजीता जा सकता है कहते ना कि तलवार से दुनिया पर राज किया जा सकता है लेकिन मुहबबस से लोग के दिलों पर लोग के धिमाग पर लोग के रोश और हवाश पर राज किया जा सकता है In every land is common life और हर दुनिया में common life का मतलब life for a common man एक आम आदमी की जुन्दगी एक जैसी ही है मुश्किलों से भरी, तकलीफों से भरी स्ट्रगल, संघस से भरी और उन संघस से सामना करते हुए उस लडाई से भरी They all can recognize and understand वे सब पहचान भी सकते हैं और समझ भी सकते हैं Let us remember हम सब को याद रखना चाहिए Whenever we are told हम से जब कभी भी कहा जाता है To hate our brothers कि अपने ही भाईयों से नफरत करो It is ourself, यह हम ही होते हैं That we shall disposes, betray and condemn जिन्हें दुनिया की हर खुशियों से महरूम किया जाता है, वन्चिप किया जाता है बिट्रे किया जाता है, धोखा दिया जाता है या फिर कंटेम उसकी निंदा की जाता है मसलना गरीब की काभलियत को हमेशा नीचा दिखाया जाता है उससे हमेशे पीशे ही रखा जाता है Remember we who take arms against each other याद रखो कि हम ही तो हैं जो एक दूसरे के खिलाफ हत्यार की एक खड़े है एक बार फिर पोईट हमें याद दिलाता है कि दुनिया में जितनी भी तकलीफे हैं उन सब का हल ने कालने के बजाए लोग एक दूसरे के जान के दुश्मन बने हुए है और ये भूल जाते हैं कि दुनिया में इससे बड़ी कोई समस्या नहीं है और ये इनसान की जो धर्ती है न इसको प्रदूशित भी इनसान ने किया है इसमें जितनी भी गंद पहलाई है जितनी भी तकलीफें जो पैदा हुई है जो जितनी भी हम देख रहे हैं जो पॉलिशन हो गंदगी हो वो सब इनसान का दिया हुआ है और ये जो हिल्स ऑफ फायर एंड डस आउट्रेज दा इनोसेंस अफ एर जैट इच एब्रिवियर आवर उन और ये जो हिल्स ऑफ फायर जो हतियार हैं जो आव बसाते हैं जाए वो खतरनाक से खतरनाक जैविक हतियार हों या परमाणू हतियार हों ये हमीने बनाए हैं और इस दुनिया की जो मासूमियत है उसे हमीने नश्ट किया है वाइलिट किया है और हर जगे हम कहीं भी चले जाएं इंसान ही इंसान का दुश्मन बना है Remember, याद रखो, no man are foreign कोई भी दुश्मन नहीं है and no country भी इस ट्रेंच और कोई भी देश अजनवी नहीं है हम जहां कहीं भी जाएंगे, लोग हमारे जैसे ही होते हैं कितना अच्छा होता हम उनमें अपना प्यार बाढ़ते बजाएं नफरत होते हैं So friends, आपको यह पोएम इसका explanation कैसा लगा? अच्छा लगाओते Please subscribe करें, संजीब गोश्वामी और एक लाइफ ज़रू करें और प्लीज शेर करें Namaskar